हरे Krishna. आज हम श्रीमद् Bhagwad Gita के 18वें अध्याय के तीसरे श्लोक को पढ़ेंगे। आइए पहले इसका स्वर से गायन करें। त्याज्यं दोषवदित्येके कर्म प्राहुर्मनीषिणः यज्ञदान तपः कर्म न त्याज्यमेति चापरे। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। त्याज्यं दोषवदित्येके, त्यागने के योग्य, दोषवत इति एके यानी दोषयुक्त हैं, ऐसा कई एक। कर्म प्राहुर्मनीषिणः, कर्म मात्र, प्राहुः मनीषिणः यानी कहते हैं महान चिंतक या विद्वान। त्याज्यं दोषवदित्येके कर्म प्राहुर्मनीषिणः। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। यज्ञ दान तपः कर्म, यज्ञ दान तपः यानी यज्ञ दान तप आदि कर्म। न त्याज्यमेति चापरे, न त्याज्यम इति यानी त्यागने चाहिए, इस प्रकार च अपरे यानी तथा दूसरे विद्वान। यज्ञान तपः कर्म न त्याज्यमेति चापरे। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, कई एक विद्वान ऐसा कहते हैं कि कर्म मात्र अर्थात हर कर्म दोष से युक्त है, अतः कर्म त्यागने के योग्य ही हैं। और दूसरे कई महान चिंतक कहते हैं कि यज्ञ, दान, तप आदि कर्म त्यागने योग्य नहीं हैं।